हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इस्तकबाल आप सभी को मेरे चैनल Gulfy tv में हाजिर हूँ एक kuwait से आ रही है लेटेस्ट अपडेट को लेकर। अपडेट है उन भारतीयों के लिए जो kuwait में फंसे हुए हैं। जैसा कि पहली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि भारत ने वंदे भारत मिशन शुरू किया है। वंदे भारत मिशन टू के तहत भारत जो है वो अपनी तैयारी में लगा पड़ा है कि वहाँ पर जो रह रहे इंडियन वर्कर्स को वापस अपने मुल्क वापस लाया जा सके। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया था फ़ेज़ वन के फ़ेज़ वन में करीब 840 भारतीय जो हैं वापस अपने मुल्क आए हैं kuwait से। फ़ेज़ टू अब वंदे भारत मिशन का शुरू होने वाला है, जिसके तहत करीब सत्तर हज़ार भारतीय मज़दूरों ने या भारतीय वर्कर्स ने जो kuwait में काम कर रहे हैं उन लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था। तो एम्बेसी से खबर यह आ रही है कि इतना ज़्यादा रजिस्ट्रेशन होने के बाद एम्बेसी ने बोला है कि हम कुछ दिन के लिए रजिस्ट्रेशन टाल रहे हैं, यानी रजिस्ट्रेशन अब हम नहीं लेंगे इवैक्यूएशन का, यानी जो लोग फंसे हुए हैं kuwait में उनको भारत वापस लाने का अब रजिस्ट्रेशन अभी हम फ़िलहाल के लिए नहीं लेंगे, कुछ दिनों के लिए हमने वो टालने की ये फ़ैसला लिया है। लेकिन कुछ दिन बाद फिर से वो रजिस्ट्रेशन को रिज्यूम करेंगे, फिर से वो चालू करेंगे और आप रजिस्ट्रेशन करा पाएंगे। लेकिन इन्होंने जो अभी रजिस्ट्रेशन टाला है उसमें मैं आपको बता दूं कि अगर आपके साथ कोई इमरजेंसी है, जैसे कि मेडिकल इमरजेंसी, जैसे कि प्रेगनेंसी में कोई इमरजेंसी है, या इन केस ऑफ डेथ अगर मौत वगैरह की कोई इमरजेंसी है, अल्लाह ना करे, तो ऐसी इमरजेंसी में आप या आपके किसी जानने वाले के साथ ही इमरजेंसी होती है तो आप एम्बेसी को ईमेल के ज़रिए कांटेक्ट कर सकते हैं और एम्बेसी जो है जल्द से जल्द आपका इंतज़ाम कराएगी कि आपको अपने मुल्क वापस हिंदुस्तान भेजा जाए, अगर आप ऐसी कंडीशन में किसी भी तरीके से अल्लाह ना करें हो तो। kuwait में भारत के भारत का जो एम्बेसी है उसने ये भी आगे बोला है कि हम किसी भी तरीके के टिकट सेल या हम किसी भी तरीके का पैसे की लेन देन टिकट के मामले में हम नहीं करते हैं, हम कोई भी सौदा नहीं करते हैं। ये काम एयर इंडिया की एजेंसी का है और एयर इंडिया एकमात्र ऐसी एजेंसी है जो अभी फ़िलहाल के लिए टिकट बुकिंग, टिकट को जारी करने के लिए, टिकट की बिक्री के लिए एकमात्र एजेंसी है जो वो ज़िम्मेदार है। इसके लिए भारतीय एम्बेसी यानी Indian embassy किसी भी तरीके से कोई ज़िम्मेदार नहीं होगी। बाहर मैं आपको बताऊं कि पिछली वीडियो में मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया था कि वंदे भारत मिशन टू के लिए तीन फ़्लाइट्स kuwait से भारत के लिए चलाई जाएंगी, लेकिन अभी अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नोटिफिकेशन आया जिसमें उन लोगों ने बहुत ज़्यादा लोगों ने शिकायतें की, kuwait के जो इंडियन वर्कर्स हैं उन लोगों ने शिकायतें की, कई लोगों ने तो Indian embassy के बाहर नारे भी लगाए और ये बोला कि सरकार, भारत सरकार उन लोगों का ख्याल नहीं कर रही है। तो इसके तहत इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए भारत सरकार ने तीन फ़्लाइट्स की जगह अब चार फ़्लाइट्स kuwait से भारत लाने का फ़ैसला लिया है, जो कि एक सराहनीय फ़ैसला है, एक काबिल तारीफ़ फ़ैसला है। क्योंकि कई लोगों ने वीडियो में ये भी पूछा था पिछली के सर तीन फ़्लाइट में कितने लोग आखिर आ जाएंगे, तो मैं बता देना चाहता हूं कि अब आपके लिए चार फ़्लाइट्स आ गई हैं, लेकिन फिर भी धीमे धीमे भारत अपनी लिमिट बढ़ाएगा, एक साथ बहुत सारी फ़्लाइट्स का अनाउंस नहीं किया कर दिया जाएगा। आप लोग सब्र रखें, इंशाअल्लाह आप लोगों का सारी प्रॉब्लम्स दूर कर दी जाएंगी और धीमे धीमे सारी चीज़ें होती हैं। देखिए, एक साथ कुछ भी होना नामुमकिन हो जाता है, तो थोड़ा सा सब्र बनाए रखिए।
और अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, Gulfy tv पर भरोसा रखिए और मैं आपके साथ लेटेस्ट और जेन्युइन अपडेट आपको देता रहूँगा। और मैं फिर बोल रहा हूँ आपको कि किसी भी तरीके का अगर आपको क्वेश्चन पूछना है तो आसपास के लोगों से या उन लोगों से बिल्कुल ना पूछें जिन पर आपको भरोसा ना हो। आप किसी भी चीज़ों पर भरोसा ना करें, आप ऑफिशियल अपडेट्स पर भरोसा करें। आपको किसी भी कोई भी तरीके का क्वेश्चन पूछना है ट्रैवल रिलेटेड, इंडिया एक्सपैट्रिएशन का, या कोई भी ऐसी चीज़ें आ रही हों आपके दिमाग में जो कोई इसका जवाब नहीं दे पा रहा है, ऐसे केस में आप डायरेक्ट Indian embassy को कांटेक्ट कर सकते हैं। अब लोग पूछते हैं कि सर Indian embassy का नंबर दे दीजिए, तो मैं आपको बता दूं कि आप गूगल पर जाइए, आप वहां पर टाइप कीजिएगा Indian embassy in kuwait, वो निकल के आ जाएगा। उसके होम पेज पर जाने के बाद एक कॉलम दिखाई देगा कॉन्टैक्ट अस का, वहाँ पे फ़ोन नंबर्स आपको मिलेंगे। आप फ़ोन नंबर्स पे एम्बेसी कांटेक्ट कर वहाँ से डायरेक्ट बात कर सकते हैं। आप किसी का सहारा ना लें। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पर भरोसा करें, क्योंकि इस वक्त बहुत सारे फेक न्यूज़ फैलाए जा रहे हैं जिस वजह से लोगों में एक डर बैठा हुआ है। तो अगर आपको किसी भी तरीके का, हालांकि Indian embassy ने खुद बोला है कि अगर किसी भी तरीके का आपको कोई भी डाउट हो तो आप क्लियर करने के लिए Indian embassy कॉल कर सकते हैं और वो आपकी कॉल रिसीव करेंगे। And you guys are welcome there. तो अगर आपको किसी भी तरीके की दिक्कत है आप वहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल Gulfy tv को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन या अपडेट मैं आपको देना चाहूँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। घर पर रहिए, महफूज रहिए, सेहतमंद रहिए।